Hello everyone, welcome to Khushi good life. Friend, आज मैं hanging basket में लगने वाले पौधों के बारे में हम बात करेंगे। जो hanging basket में लगते हैं वो प्लांट और काफ़ी खूबसूरत लगते हैं, वो hanging basket के लिए ही पौधे बने हैं। मतलब उनको लगाते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं वो। वैसे तो चाहे हम जिस भी मर्ज़ी पोट में लगा लें, लेकिन काफ़ी अच्छे तभी लगते हैं जब वो hanging basket में लगाते हैं। और गर्मियों में चलने वाले प्लांट है। गर्मियों का मतलब ये है कि धूप का मतलब नहीं है यहाँ पे। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप उनको फुल धूप में रखिएगा तो वो प्लांट चलेंगे। गर्मी का मतलब है टेम्परेचर ऊपर चला जाता है और गर्म हवा चलती है, लू चलती है। तो वो ऐसी वाली गर्मी के बारे में मैं बोल रही हूँ कि वो ऐसी गर्मी में वो प्लांट चल जाते हैं, तो आप उनको फुल धूप में ना रखिए। तो चलिए देखते हैं और कुछ ही प्लांट्स मैं आपको दिखाऊंगी hanging basket में लगने वाले पौधे। ये, ये है रियो प्लांट, ये दो तीन वैरायटी में आता है और मेरे पास ये एक ही इसकी वैरायटी है। और ये है आगे से ग्रीन है और पीछे से ये पर्पल कलर की है। ये देखिए, तो इसको भी हम hanging basket में लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा ये प्लांट। और hanging basket के लिए ही ये बेस्ट है। और इसको ये नहीं है कि इसको फुल धूप मिले, इसको फुल धूप की मैं बात नहीं कर रही हूँ, मैं फिर बता रही हूँ कि इसको जो गर्म हवाएं वगैरह चलती है, गर्म लू चलती है, उसके लिए बेस्ट है ये। ये नहीं कि आप इसको फुल सन में रखें, मतलब पूरे धूप की, पूरे दिन की जो धूप होती है उसमें इसको ना रखें। मतलब ये है कि कुछ घंटों की इसको धूप मिल जाए, जैसे सुबह की जो मॉर्निंग की धूप होती है दस ग्यारह बजे तक और बारह बजे तक इसको, मतलब हाफ दिन की इसको धूप मिल जाए, पूरे दिन की धूप ना मिले, हाफ दिन की धूप मिल जाए तो काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है ये। और hanging basket के लिए best heart, purple heart भी काफ़ी अच्छा ग्रो करता है और ये फुल धूप में भी चल जाता है, लेकिन फुल धूप में इसको ना रखें क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है।
हमारा plant है।
और पत्तियां देखिए इस तरह से, ये तो नहीं बर्न बोलेंगे इसको, लेकिन इससे भी ज़्यादा होती है, वो बर्न हो जाती है, इस तरह से सूख जाती है। तो उस वाले आप धूप में ना रखें इसको। मतलब ये है कि सुबह की चार पाँच घंटे तक, मतलब बारह बजे तक इन प्लांट्स को धूप लग जाए तो ये प्लांट्स चलेंगे। और पानी इनको चेक करके दीजिएगा क्योंकि आजकल गर्मी ज़्यादा है तो पानी हमें सभी प्लांट्स को देना है, सुबह शाम तो देना ही होता है, लेकिन कई प्लांट्स ऐसे होते हैं कि बीच में भी हमें उनको पानी देने की ज़रूरत पड़ जाती है, जो छाया में रख के रहते हैं तो उनको भी आप दे सकते हैं। तो ये है hanging basket में चलने वाला प्लांट है पर्पल हार्ट।
जेड प्लांट।
तो काफ़ी खूबसूरत लगता है ये, आप किसी भी तरह के पोट में लगा सकते हैं इसको, hanging basket में भी लगा सकते हैं, इसको पोट में भी लगा सकते हैं। ये हर तरह के पोट में चल जाता है और लेकिन hanging basket में ये काफ़ी अच्छा लगता है। जब देखिए इस तरह से ये लटकता है नीचे की साइड और इसकी पत्तियाँ इतनी ग्रीन होती है और ये फुल सन में भी ये चल जाता है और मेरा तो ये फुल सन में रखा हुआ है। लेकिन इसको मैंने ये देखिए इंडोर इसको रख दिया था। इंडोर मतलब इसको लाइट लगती थी, हल्की धूप लगती थी। तो इससे पत्तियाँ इसकी देखिए आप खुद देख सकते हैं पत्तियाँ पीली हो गई है। तो मैंने इसको फिर बाहर रख दिया है। मुझे समझ में आ गया कि ये इंडोर रखने से ही इसका ये हाल हो रहा है। तो ये फुल सन में चलने वाला प्लांट है। इंडोर इसको ना रखिए। अगर आप इंडोर इसको ग्रो करते हैं तो इसको धूप दिखाना भी बहुत ज़रूरी है। तो मैंने इसको आज सुबह ही यहाँ पे बाहर रख दिया था। और ये जब मैंने बाहर रखा था पहले इसको तो काफ़ी अच्छा ग्रीन था ये। जैसे इस तरह से ये वाला देखिए आप, इस तरह से ग्रीन है तो ये भी वाला भी ग्रीन था। और अब इसकी हालत देखिए, ये मैंने इसको अंदर रख दिया था जहाँ इसको हल्की धूप मिलती थी, डायरेक्ट इसको धूप नहीं लगती थी। तो ये डायरेक्ट धूप में भी चलने वाला है, लेकिन इसको थोड़ा सा पानी का ध्यान रखना है। पानी हमें इसको दोनों टाइम दे दे तो ख़राब नहीं होगा, क्योंकि अब गर्मियाँ इतनी हो गई है तो प्लांट्स को दोनों टाइम पानी देना चाहिए। लेकिन चेक करें इसकी मिट्टी, ये नहीं है कि प्लांट गीला है, मतलब प्लांट की मिट्टी गीली है और हम पानी दे रहे हैं उसको, तो ऐसा ना करें, क्योंकि फिर अंडर वाटरिंग हो जाती है प्लांट में, तो फिर इसकी रूट का भी ख़तरा हो जाता है। तो आप प्लांट की मिट्टी चेक करके पानी दीजिएगा। तो ये hanging basket में काफ़ी अच्छा लगता है। देखिए आप, ये खूबसूरत लगने वाला प्लांट है। सिंगोनियम भी hanging basket में काफ़ी अच्छा लगता है और इसको मैंने hanging basket में नहीं लगाया है, लेकिन मैं सोच रही हूँ इसको hanging basket में लगाऊंगी मैं, लेकिन आप लगा सकते हैं इसको, अगर आपने नहीं लगाया है तो इसको लगाइए। और काफ़ी अच्छी इसकी पत्तियाँ देखिए ग्रीन रहती है, लेकिन इसको हल्के छन के धूप मिल जाए इसको तो उसमें ये चल जाता है। लेकिन फुल सन में इसकी पत्तियाँ पीली पीली होने लग जाती है। ये तो कम पीली है, लेकिन इससे भी ज़्यादा पीली हो जाती है और पत्तियों का कलर बिल्कुल ना ऐसे डल सा हो जाता है। देखिए आप इसको थोड़ा सन लग रहा होगा यहाँ पे, और ये पीछे की साइड छुपी हुई है पत्तियाँ, देखिए ये ग्रीन है पूरी, और ये इसको थोड़ा सा सन लग रहा है तो ये यहाँ पे थोड़ी सी डल हो रही है। तो काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है और बहुत ही अच्छा ये घना हो जाता है। इसको हम जितनी लंबी लंबी इसकी ब्रांच है वो अगर हम इसको कट करते रहे वहाँ से, तो वहाँ से अपनी नई ब्रांच ये निकाल देता है और काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है। और इसको आप पोट में लगाते हैं तो ये एक मनी प्लांट की तरह भी ग्रो करता है। इसको हम मोस्टिक के साथ भी इसको लगा सकते हैं, लेकिन hanging basket में काफ़ी अच्छा लगता है। तो मैं भी इसको आगे से ट्राई करूँगी hanging basket के लिए, तो आप इसको ज़रूर लगाइएगा hanging basket में। लेकिन इसको बस धूप से बचाना है, आपको इसको फुल धूप में नहीं रखना है। मैं फिर आपको बोल रही हूँ कि गर्मियों में चलने का मतलब ये नहीं है कि आप इनको फुल धूप में रखें, फुल धूप में आप इनको नहीं रखना।
बस वो जो गर्म हवा होती है, गर्म लू होती है, उस धूप का, उस गर्मी का मतलब मैं आपको बता रही हूँ तो उनमें चलने वाले प्लांट है, ख़राब नहीं भी हम hanging basket में लगाते हैं तो काफ़ी अच्छा लगा हुआ है।
लालसा है, लालसा
और ये मेरी hanging basket भी में भी लगा हुआ है और ये मेरे पोट्स में भी लगा हुआ है तो ये हेज के रूप में भी वैसे काम करता है। इसको ग्राउंड पे हम लगाते हैं तो काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है ये और hanging basket में भी चल जाता है ये प्लांट और काफ़ी अच्छा लगता है। जब इसकी ब्रांचें लटक जाती है नीचे की साइड और बारिश के मौसम में तो ये इतना अच्छे से फैल जाता है, बहुत ही अच्छे से फैल जाता है ये प्लांट।
बास्केट में ये लगा हुआ है, ये देखिए।
तो hanging basket में भी काफ़ी अच्छा लगा है और इसमें मैंने दो प्लांट लगाए हैं, एक ही purple heart sorry Rio plant लगाया है और एक ही लाल सा लगाया हुआ है मैंने और शायद इधर पर्पल हार्ट भी लगाया है, ये देखिए, ये पर्पल हार्ट भी है इसी के अंदर। तो ये तीनों प्लांट हैंग करने वाले हैं और बास्केट में लगाते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं ये। जो भी hanging basket में काफ़ी सुंदर लगता है और ये भी दो तीन वैरायटी में आता है और ये इसकी पत्तियाँ भी काफ़ी कलरफुल होती है। ये देखिए, ये डार्क मैरून कलर की है और इसको दिखाती हूँ मैं आपको, ये देखिए, ये वाला, ये ग्रीन पत्तियों वाला है। तो दो वैरायटी है मेरे पास तो काफ़ी अच्छा लगता है ये hanging basket में खुद देखिए। और ये मैंने नीचे रखा हुआ है, मैंने हैंग नहीं किया क्योंकि हैंग करने की मेरे पास जगह नहीं है। बास्केट तो मैंने बना ली है लेकिन इनको हैंग नहीं किया है। और ये भी देखिए पूरी भर चुकी है ये बास्केट, आपको दिखाती हूँ मैं, ये पूरी कवर हो चुकी है। और बारिश के टाइम जब बारिश आ रही थी बीच में तो मेरी ये बास्केट गिर गई थी ऊपर से और ये टूट भी गई थी। और उसके बाद भी फिर मैंने इसको एडजस्ट करके लगा दिया और उसके बाद भी काफ़ी अच्छे से ये देखिए ग्रो हो रही है, पूरी भर चुकी है। और इसको पानी कम देना होता है हमें, चेक करके आप दीजिए। फुल सन में ये चल जाता है, फुल सन में मैंने इसको रखा हुआ है और फुल सन में इसको रखते हैं तो इस तरह से इसकी पत्तियाँ महरून महरून रहती है। और जो मैंने अंदर रखा हुआ है ये देखिए इसकी पत्तियाँ ग्रीन भी है और ये इसको थोड़ी धूप लगती है तो इसकी पत्तियाँ इस तरह से ये देखिए हल्की हल्की सी शेड इसमें आ रही है।
प्लांट।
और एक ये इसमें प्लांट लगा है डंकीज ईयर, देखिए ये डंकीज ईयर है, इसके बेबी प्लांट साइड में से निकल रहे हैं। ये मैंने पत्ती से ग्रो किया हुआ है, ये देखिए पत्ती से ग्रो किया हुआ है मैंने और काफ़ी सुंदर लगता है। ये जितने भी आप देख रहे हैं इसमें छोटे छोटे से प्लांट ये मैंने पत्ती से ग्रो किए और काफ़ी अच्छे ये ग्रो हो रहे हैं। देखिए आप इसमें प्लांट भी निकलने लग गए हैं, साइड में से निकलते हैं। और ये स्पाइडर प्लांट है, स्पाइडर प्लांट को भी आप लगा सकते हैं hanging basket में अभी इसी टाइम, लेकिन इसको फुल सन में नहीं रखना है हमें, इसको हल्की धूप मिल जाए, बस सुबह की इसको धूप मिल जाए और डायरेक्ट इस पे लेकिन सन ना पड़े।
इसको छन के धूप मिलती रहे तो काफ़ी अच्छे से ये चलता है और इसका पानी का भी हमें ध्यान रखना है। पानी इसकी ज़्यादा नहीं देना, बस मिट्टी इसकी देखिए इस तरह से मॉइस्ट होनी चाहिए, ज़्यादा गीली नहीं है ना ज़्यादा इसमें ड्राई है, तो इस तरह से इसकी मिट्टी रहे और मिट्टी वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए ताकि जो हम पानी डालें तो मिट्टी का पानी जो है सारा बाहर निकल जाए, एकदम से ठहरे नहीं प्लांट में, नहीं तो फिर रूट ख़राब हो जाती है और इसी से हमारा प्लांट ख़राब हो जाता है। इसकी एक निशानी ये है, अगर इसमें ज़्यादा पानी हो जाता है प्लांट में तो इसकी पत्तियाँ जो आप देखिए हल्की हल्की सी टिप्स जो है ये ब्राउन होने लग जाती है। इसकी तो नहीं हो रही है, लेकिन ऊपर की जो पत्तियाँ है ब्राउन इस तरह से ये देखिए ब्राउन होने लग जाती है, तो हमें पता लग जाता है कि इसमें ज़्यादा पानी हो रहा है, तो हमें पानी इसको थोड़ा सा बंद कर देना चाहिए देना। ये देखिए आपको दिखाती हूँ, ऊपर दिख रहा है तो ये पत्तियाँ देखिए आप ब्राउन हो रही है थोड़ी थोड़ी, तो ऊपर मुझे पता नहीं चलता है, हाथ नहीं जाता है, ये देखिए इतना हाथ जाता है मेरा, तो मुझे पता नहीं चलता है कि इसमें पानी है कि नहीं है, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा ध्यान करके पानी देती हूँ और काफ़ी अच्छे से ग्रो होता है ये प्लांट। और साइड से इस तरह से ये बेबी प्लांट्स अपने निकालता है। तो ये थे थोड़े से प्लांट मैंने आपको दिखाए हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। फिर मिलूंगी ऐसी अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।